राजधानी दिल्ली को उसकी नई सरकार मिलने में अब 10 दिन का भी समय नहीं रह गया। दिल्ली में 70 विधानसभा सीटें हैं जो कि दिल्ली पर सत्ता में आने वाली सरकार की किस्मत का फैसला करेंगी। लेकिन इन 70 में से कुछ सीटें ऐसी हैं जिसके नतीजों पर हर किसी की निगाहें टिकी हैं। इस वीडियो में दिल्ली तक आपको उन्हीं सीटों के बारे में बताएगा। नई दिल्ली विधानसभा सीट। नई दिल्ली विधानसभा सीट उन वीआईपी सीटों में से एक है जिस पर हर बार मुकाबला दिलचस्प होता है। दिल्ली के मुख्यमंत्री केजरीवाल इस सीट से चुनाव लड़ रहे हैं। यही वो सीट है जो पिछले कई सालों से दिल्ली को उसका मुख्यमंत्री भी दे रही है और इस बार सीएम केजरीवाल को टक्कर देने के लिए कुल 27 उम्मीदवार मैदान में हैं। पटपड़गंज विधानसभा सीट। पटपड़गंज सीट की भी अपनी खासियत है। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया इसी सीट से विधायक हैं और इस बार भी इसी सीट से अपनी किस्मत आजमा रहे हैं। चांदनी चौक विधानसभा सीट। चांदनी चौक में मुकाबला इस बार सबसे रोचक होने वाला है। इस सीट पर इस बार भी वही उम्मीदवार हैं जिन्होंने 2015 में एक दूसरे को टक्कर दी थी। मजेदार बात यह है कि पिछली बार इस सीट पर कांग्रेस और आप से लड़ने वाले उम्मीदवारों की अदला बदली हो गई है, यानी कि अलका लांबा इस बार कांग्रेस से उम्मीदवार हैं तो प्रहलाद सिंह साहनी इस बार आपके टिकट पर चुनाव लड़ेंगे, जबकि भाजपा से सुमन कुमार गुप्ता उम्मीदवार हैं। पिछली बार अलका लांबा इस सीट से विधायक चुनी गई थी। ओखला विधानसभा सीट। ओखला का चुनाव इस बार सीएए के विरोध में बने माहौल के कारण भी चर्चा में है। यहाँ से आम आदमी पार्टी के अमानतुल्ला खान विधायक हैं। राजेंद्र नगर विधानसभा सीट। राजेंद्र नगर से इस बार आपके युवा नेता राघव चड्ढा मैदान में है। लोकसभा चुनाव में राघव को हार का सामना करना पड़ा था। पार्टी ने राघव को इस बार विधानसभा चुनाव का टिकट दे फिर से उन पर भरोसा जताया है। बदरपुर विधानसभा सीट। ये सीट इसलिए सुर्खियों में है क्योंकि यहाँ मतदाताओं की संख्या दो लाख साठ हजार आठ सौ उनसठ है, जो कि वास्तव में एक बड़ा नंबर है। कालकाजी विधानसभा सीट। कालकाजी सीट से इस बार आप और कांग्रेस ने अपनी महिला उम्मीदवारों पर भरोसा जताया है। आपकी तरफ से आतिशी मैदान में है तो कांग्रेस ने शिवानी चोपड़ा को टिकट दिया है। बाबरपुर विधानसभा सीट। बाबरपुर सीट से वर्तमान विधायक गोपाल राय हैं। आम आदमी पार्टी ने इस बार फिर से इस सीट से गोपाल राय को ही टिकट दिया है। ब्यूरो रिपोर्ट, दिल्ली तक।